ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री की लेटेस्ट जानकारी के लिए Car Mere Yaar सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को पुश करें ताकि वीडियो जैसी ही अपलोड हो आपके पास पहुँच सके।
नमस्कार दोस्तों, Car Mere Yaar में आज के एपिसोड में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज बात करेंगे एक ऐसी कंपनी के बारे में जिसने इंडिया में आके कुछ इकोनॉमिकल सी रेंज की गाड़ियाँ बनाने की कोशिश भी की, कुछ सफल भी हुए, कुछ कामयाबी भी मिली, कुछ गाड़ियाँ बिकी भी, लेकिन इतनी सफलता नहीं मिली कि मारुति को टक्कर दे सके। छोटी गाड़ियों के अंदर कहें तो मारुति सुजुकी जो गाड़ियाँ बनाती हैं उसको कुछ टक्कर दे सके। मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों डाटसन की। निसान ने अपनी तरफ से एक इकोनॉमिकल रेंज बनाने की कोशिश की थी डाटसन की, रेडी गो, गो और गो प्लस, ये तीन गाड़ियाँ निकाली थी जो कि अपनी रेंज में इकोनॉमिकल सी गाड़ियाँ थी, लेकिन कुछ अच्छा काम नहीं कर पा रही, कुछ अच्छी कामयाबी नहीं मिल पा रही जिसकी कामयाबी की उम्मीद लेके ये गाड़ियाँ निकाली गई थी। लेकिन अब इसका जो सबसे छोटा संस्करण है रेडी गो, उसका एक facelift version पिछले एपिसोड्स में मैंने बात की थी उसके बारे में, लेकिन आज उसके लिए वो लॉन्च कर दी गई है कल, तो उसके लिए सारी डिटेल्स, इंजन्स, वेरिएंट्स, कलर्स सब कुछ है हमारे पास, वो सारी डिटेल में बात करेंगे और उसके साथ ही बात करेंगे कुछ आ, मेरे को आप कमेंट में लिखिएगा इस बारे में, मैं जस्ट एक थोड़ा सा हिंट दे दूंगा लास्ट में आपको कि कौन सी गाड़ी के साथ राइवल तो कोई ही है खैर इसका, लेकिन उसके साथ कंपटीशन का एक वीडियो चाहिए आपको, तो अगर वो चाहिए तो मेरे को उसके लिए भी आप एक नीचे कमेंट में लिख दीजिएगा, अगर कमेंट्स आए तो फिर मैं उसके साथ इसका एक कंपैरिजन वीडियो बना दूंगा। कारण क्या है इसके साथ सिर्फ क्विड के साथ बनाने का कि आज 0.8 लीटर के अंदर सिर्फ दो ही गाड़ियां बची हैं, एक क्विड बची है और दूसरी रेडी गो बची है जो कि अब आई है, यानी कि दो ऑप्शंस के साथ 800 सीसी और 1000 सीसी के ऑप्शन के साथ अब दो ही गाड़ियां आती हैं। तो क्या वो आपको चाहिए रिव्यू, क्या वो कंपैरिजन आपको चाहिए, तो उसके लिए भी आप मेरे को कमेंट में नीचे लिख सकते हैं और उसको मैं वीडियो बना दूंगा आपके लिए। फिलहाल के लिए शुरू करते हैं दोस्तों रेडी गो को। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो। आज दोस्तों जो रेडी गो है लॉन्च कर दी गई है, उसके अंदर छः कलर्स जो नई चीज़ें वो पेश करता हूँ पहले आपके पास। छः कलर्स अवेलेबल किए गए हैं, पहले चार कलर्स थे, दो नए कलर कौन से आए हैं उसमें अगर बात करूँ तो ब्राउन और ब्लू कलर, ये दो नए कलर डाले गए हैं, बाकी चार कलर पिछले ही हैं, जिसमें कि एक ब्लेड सिल्वर कलर का नाम आता है, ब्रॉन्ज ग्रे, ओपल वाइट और फायर रेड, ये कुल मिला के छः कलर इसके अंदर आ जाते हैं। अब दोस्तों इसके अंदर अगर मैं शुरुआत में ही बात करूं तो इंजन्स कौन कौन से हैं, 0.8 और 1.0 दोनों ही ऑब्वियसली facelift किया गया बी एस सिक्स के कारण। तो बी एस सिक्स में जो इंजन है उनकी बात करूँ तो दोनों ही थ्री सिलेंडर के इंजन है, 0.8 लीटर वाला जो इंजन है 54 पीएस की पावर बहत्तर एनएम की टॉर्क के साथ जनरेट करता है। ये केवल केवल फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन आ रहा है। अब आ रहा है 1.0 लीटर का, जिसके अंदर की 68 पीएस की पावर 91 एनएम की टॉर्क के साथ जनरेट होती है। फाइव स्पीड का मैनुअल और फाइव स्पीड का ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन इसके अंदर आता है। अब जो वेरिएंट्स हैं इसके 1.0 लीटर वाले इंजन के अंदर सिर्फ और सिर्फ दो ही वेरिएंट आ रहे हैं। 0.8 लीटर के अंदर काफ़ी ऑप्शंस हमें मिल जाती हैं और इंडिया के अंदर सबसे इकोनॉमिकल रेंज की गाड़ी की शुरुआत, कीमत की शुरुआत यहाँ से हो रही है। वो क्या है दोस्तों? डी वेरिएंट है सबसे बेस वेरिएंट 0.8 लीटर में दो लाख तिरासी हज़ार रुपये से एक्स शोरूम दिल्ली से कीमतें इसकी शुरू कर दी गई हैं। ए वेरिएंट जो है तीन लाख अट्ठावन हज़ार रुपये का है। उसके बाद टी वेरिएंट आ जाता है तीन लाख अस्सी हज़ार रुपये का। इसके अंदर टी ऑप्शनल वेरिएंट है कि चार लाख सोलह हज़ार रुपये का, यानी कि इसके अंदर चार वेरिएंट आ जाते हैं। इसके बाद आता है 1.0 लीटर वाला, उसके अंदर एक मैनुअल का और ऑटोमेटिक का ट्रांसमिशन है, यानी कि फुल बेल्स एंड विसल के साथ हमें एक एक वेरिएंट दोनों का मिल जाता है। इसमें और कोई गुंजाइश नहीं है। उनकी कीमतों की बात करूं अगर तो टी वेरिएंट ही आता है इसके अंदर ऑप्शनल ऑब्वियसली। इसके अंदर चार लाख चौवालीस हज़ार रुपये का है हमारा फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और चार लाख सत्तर हज़ार रुपये यानी कि four point seven seven lakh rupees का हमें एक्स शोरूम दिल्ली पड़ जाता है ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन टी ऑप्शनल, एक ही वेरिएंट है एक लीटर इंजन में। अब दोस्तों बात करते हैं इसके जो वेरिएंट्स हैं उसके अंदर क्या क्या है और लास्ट में बात करते हैं इसके value for money package की। शुरुआत करता हूं दोस्तों बेस वेरिएंट से, जो इसका दो लाख तिरासी हज़ार रुपये का जो डी वेरिएंट है। डी वेरिएंट के अंदर दोस्तों क्या हमें चीज़ मिल जाती है? पावर स्टीयरिंग मिल जाएगा, low fuel warning, adjustable headrest, rear seat arm rest centre, ये बड़ी अच्छी चीज़ है इसके अंदर। रियर सीट के अंदर भी सेंटर आर्मरेस्ट विद स्टोरेज दे दिया गया है और फ्रंट में भी रियर सीट के साथ साथ फ्रंट में भी armrest storage with with storage centre console दे दिया गया है। अच्छी चीज़ है। फ्रंट में भी बॉटल होल्डर और रियर में बॉटल होल्डर दोनों में ही मिल जाती हैं बेस वेरिएंट से ही। इसके साथ हमें गियर शिफ्ट इंडिकेटर, हीटर और एडजस्टेबल स्टीयरिंग मिल जाता है। अब इसमें एक चीज़ और देखने वाली है, इसमें मैंने हीटर का नाम लिया, एसी का नाम नहीं लिया, तो इसके अंदर एसी नहीं आता बेस वेरिएंट के अंदर। पावर पावर स्टीयरिंग भी नहीं है, मैनुअल स्टीयरिंग है और रियर स्टोरेज मिल जाती है, सेंटर आर्मरेस्ट मिल जाता है, लेकिन इसके अंदर एसी नहीं मिल पाता। अब ये थोड़ी सी बाइफर्केशन थोड़ी सी गड़बड़ हो गई। एक वेरिएंट के अंदर जो ये आर्मरेस्ट वगैरह सारी चीज़ें हटा देते, ये एसी का डाल देते तो ये थोड़ा बेहतर रहता, फीचर एक आधा और हट सकता था। चलिए धीरे धीरे वर्डिक्ट में आगे वर्डिक्ट निकालेंगे, लेकिन धीरे धीरे करके चलते रहते हैं। आगे स्टेप कौन कौन से फीचर्स हैं इनके अंदर, फिर कमियां भी ढूंढेंगे। सेफ्टी की अगर बात करूं तो सेफ्टी के अंदर A N T lock braking system, एक एयरबैग यानी कि ड्राइवर साइड का एक एयरबैग इसमें मिलता है। ऑब्वियसली ज़रूरी भी है कि ए बी एस भी लगा दो और स्पीड अलर्ट सिस्टम भी चाहिए, रिवर्स पार्किंग सेंसर चाहिए, तो ये तो कंपलसरी है, तो ये तो है ही है। इसके अलावा क्या है, child safety lock, anti theft alarm, rear seat belts, seat belt warning, क्रैश सेंसर्स और ईबीडी, ये सारी चीज़ें इसके अंदर सेफ्टी के अंदर स्टैंडर्ड ही मिलती हैं। किसी भी वेरिएंट के अंदर चाहे कोई भी ले लीजिए, उसमें हमें मिलेगा ही मिलेगा ये। इसके अलावा सेफ्टी के अंदर क्या क्या मिलता है, उसके बाद स्पीड अलर्ट सिस्टम, ये एक एक्स्ट्रा है जो कि कंपलसरी कर दिया गया है। उसके बाद अगर कहूँ म्यूजिक सिस्टम की बात, तो एसी ही नहीं है तो म्यूजिक सिस्टम कहाँ से आएगा, तो म्यूजिक सिस्टम भी नहीं है इस गाड़ी के अंदर। इंटीरियर की बात करूँ तो इलेक्ट्रॉनिक मल्टी ट्रिप मीटर मिलता है, फैब्रिक अपहोल्स्ट्री और डिजिटल ऑटोमीटर। इसके अलावा भी काफ़ी सारे फीचर्स हैं, लेकिन मैं मेन मेन फीचर्स की बात करूंगा, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। अगर एक्सटीरियर की बात करूँ तो एडजस्टेबल हेडलैम्प्स और मैनुअल एडजस्टेबल ORVMs इसके अंदर मिल जाते हैं, व्हील कवर्स मिल जाएंगे, क्रोम ग्रिल मिल जाएगी। दोस्तों अगर टायर साइज़ की बात की जाए तो थ्रू आउट द वेरिएंट्स एक ही टायर साइज़ है, जिसकी अगर बात करूँ तो एक सौ पैंसठ सत्तर आर चौदह साइज़ के टायर हमें इस गाड़ी के अंदर मिल जाते हैं। फ्यूल टैंक की कैपेसिटी 28 लीटर की है और इसके अंदर बूट हमें मिल पाता है 222 लीटर पर। अगर बात करूं दोस्तों इसके अगले वेरिएंट की, ए वेरिएंट की अगर मैं बात करूं तो ए वेरिएंट है तीन लाख अट्ठावन हज़ार रुपये का, जिसके अंदर के पचहत्तर हज़ार रुपये हमें फालतू देने पड़ते हैं। उसके अंदर हमें क्या एक्स्ट्रा मिल पाता है पिछले वेरिएंट के अलावा? अब इसके अंदर पावर स्टीयरिंग साथ में जुड़ जाता है और एक्सेसरी के साथ अंदर पावर आउटलेट्स इसके अंदर, यानी कि चार्जिंग के लिए मोबाइल चार्जिंग की सॉकेट्स हमें मिल पाती हैं। और बेंच फोल्डिंग पिछली सीट है, यानी कि सिक्सटी फोर्टी नहीं है, फुल सीट हमारी फोल्ड हो जाती है। अगर बात करूं दोस्तों इसकी कन्वीनियंस की, तो एसी का इसके अंदर फीचर साथ में जुड़ जाता है और इंजन इमोबिलाइजर सेफ्टी में जुड़ जाता है। इंटीरियर की बात करूँ तो टैकोमीटर है, बट म्यूजिक सिस्टम इसके अंदर अभी भी नहीं है। अब दोस्तों जो टी वेरिएंट है इसका, यानी कि टॉप से नीचे का वेरिएंट अगर 0.8 लीटर में मिलाएं तो उसकी कीमत कहीं तीन लाख अस्सी हज़ार के करीब पड़ती है, जिसके अंदर बाईस हज़ार रुपये हमें फालतू देना पड़ता है। इसमें क्या क्या है, कीलेस एंट्री मिल जाएगी, सेंट्रल लॉकिंग मिल जाएगी और पावर डोर लॉक्स, यानी कि कन्वीनियंस के फीचर्स काफ़ी सारे मिल जाते हैं। इसके अंदर टू डीन का ऑडियो यहाँ से शुरू हो जाता है, जिसके अंदर radio, FM, USB, aux, ये सारी चीज़ें हमें मिल जाती हैं। और उसके अलावा अगर मैं कहूँ तो डुअल टोन का डैशबोर्ड मिल जाता है। बस यही कुछ खासियतें हैं इसके अंदर। इसके बाद अगर इसके टॉप वेरिएंट की बात करूँ तो चार लाख सोलह हज़ार रुपये का है, जिसकी की कीमत छत्तीस हज़ार रुपये और हमें पड़ती है, जिसके अंदर क्या क्या मिलता है हमें, फ्रंट की पावर विंडोज़ मिल जाती हैं, वॉइस कंट्रोल और दो एयरबैग्स अब जुड़ जाएंगे इसके अंदर, पैसेंजर एयरबैग साथ में जुड़ जाएगा। इसके साथ आठ इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम, जिसमें एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले की सुविधा के साथ दो स्पीकर और जुड़ जाएंगे और उसके साथ हमें रियर पार्किंग कैमरा भी मिल जाएगा। इसके साथ और क्या चीज़ें हैं, फ्रंट की फॉग लाइट्स है ऑब्वियसली, वो भी एलईडी और LED DRLs, LED front fog lamps, ये सारी चीज़ें हमें मिल पाएंगी कुछ एक्स्ट्रा, यानी कि एक्सटीरियर से देखने में भी गाड़ी काफ़ी आइडेंटिकल लगेगी कि ये टॉप वेरिएंट आ रहा है। अब दोस्तों बात करूँ इसके 1.0 लीटर वाले इंजन की, उसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं। वो टी वेरिएंट है दोस्तों चार लाख चौवालीस हज़ार रुपया, टॉप वेरिएंट के हमें टी ऑप्शनल 0.8 लीटर से हमें अट्ठाईस हज़ार रुपये और फालतू दे के हमें 1.0 लीटर वाला इंजन मिल जाता है, जिसमें कि 67 bhp की पावर 91 एनएम के टॉर्क के साथ थ्री सिलेंडर वाला इंजन हमें मिल जाता है, जिसमें कि फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन है अभी तो। इसके अंदर फीचर वही है जो टॉप वेरिएंट के अंदर मैंने बताए टी ऑप्शनल के अंदर 0.8 लीटर में। और ऑटोमेटिक की जो कीमत है वो चार लाख सत्तर हज़ार रुपये है। ऑटोमेटिक चाहिए हमें तो तैंतीस हज़ार रुपये और देना पड़ेगा हमें। फाइव स्पीड का ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में मिल जाएगा। अब इसका जो राइवल है दोस्तों वो है क्विड। दो लाख बानवे हज़ार रुपये की गाड़ी है वो। अगर हम बात करें ज़ीरो पॉइंट एट लीटर के इंजन की तो दोनों का सेम है। आप समझ रहे हो ना, रेनॉल्ट और निसान, रेनॉल्ट और डाटसन एक ही चीज़ है। तो बाकी चीज़ों की बात करेंगे, बाकी कंपैरिजन बात करेंगे, गाड़ी कौन सी लेनी चाहिए। चलो गाड़ी तो एक ही कंपनी बना रही है, लेकिन गाड़ी कौन सी लेनी चाहिए उसकी अगर बात करूं तो वो फिर अगले नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। वो कमेंट में आप मेरे को बताइएगा, आपको चाहिए वीडियो तो बन जाएगी उसके लिए। अब दोस्तों बात करते हैं तो इसके अंदर कौन सा value for money package है। Value for money package के हिसाब से मेरे हिसाब से बनती है इसमें गाड़ी टी वेरिएंट इसका value for money package बनता है, क्योंकि हमें छत्तीस हज़ार रुपये और एक्स्ट्रा देना पड़ता है। और आजकल जो टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम और कुछ खास नहीं है इसके अंदर। छत्तीस हज़ार रुपये हम एक्स्ट्रा दें तो वो क्यों दें? अगर हमें छत्तीस हज़ार ही एक्स्ट्रा देना है तो थोड़े से पैसे और लगा के हम चार लाख चौवालीस हज़ार रुपये लगा के वन पॉइंट ज़ीरो वाला इंजन लें। अब क्योंकि ज़ीरो पॉइंट एट लीटर के इंजन को मैं वैसे प्रेफर नहीं करता, लेकिन अगर किसी की मजबूरी है लेना ही लेना है तो फिर उसके अंदर छोटा सा म्यूजिक सिस्टम भी आपको मिल जाएगा, एसी भी साथ में जुड़ गया, तो आप टी वेरिएंट ले लीजिएगा जिसके अंदर की कीमत हमें तीन लाख अस्सी हज़ार रुपये शोरूम पड़ती है। और अगर हमें चाहिए टॉप वेरिएंट 0.8 लीटर का तो मैं अवॉइड करूंगा उसको, क्योंकि उसके अंदर touch screen infotainment system, Android Auto, Apple CarPlay, L E D ये सारी चीज़ें तो मिल ही जाएंगी हमें, लेकिन उसके साथ अट्ठाईस हज़ार और फालतू लेके हमें बड़ा इंजन मिल जाएगा अगर आपने सिर्फ और सिर्फ रेडी गो पे ही रहना है तो। इधर तो बहुत सारे ऑप्शन और भी हैं। तो क्या ये गाड़ी सफल हो पाएगी? मेरे हिसाब से अभी इस गाड़ी का सफल हो पाने के ऊपर बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि रेडी गो या डाटसन या निसान के बारे में कुछ कहना तो शंका वाला विषय हो जाता है कई बार। आगे जाके कुछ कई चीज़ें और आ रही हैं इनकी, एक मैग्नाइट नाम से गाड़ी आएगी इनकी निसान की, जो कि सब फोर मीटर कॉम्पैक्ट एसयूवी होगी। तो अभी तो डाटसन के लिए कहना कुछ मुश्किल है, अभी तो एक गैप फिल करने की कोशिश की जा रही है, जस्ट एक कॉस्मेटिक अपडेट दे के इसके अंदर एक बाहर से बनावट में काफ़ी सारे चेंजेस दे के उस गाड़ी को दिखाने की कोशिश की गई है। तो उम्मीद करता हूँ कोई थोड़ा बहुत अच्छा कर पाएगी ये गाड़ी, लेकिन आसार कम है कि इसके बारे में स्पेयर पार्ट्स, एक्सीडेंटल पार्ट की बड़ी दिक्कत आने वाली है। तो उसको सोच के ये गाड़ी का डिसीजन लेना चाहिए। किसी ने रखनी है आठ दस साल ये गाड़ी रखनी है तब तो बात बनती है, अगर आपने तीन चार साल रख के छोड़नी भी है गाड़ी तो इसकी रीसेल वैल्यू भी नहीं मिलेगी। तो बताइएगा दोस्तों ये वीडियो, ये अपडेट कैसी लगी आपको, आप क्या समझते हैं इस गाड़ी के बारे में, क्या सोचते हैं इस गाड़ी के बारे में, नीचे कमेंट में लिखिएगा। अगर आपको कंपटीशन के लिए एक वीडियो चाहिए तो वो भी बता दीजिएगा, उसको भी मैं बना दूंगा। सीट बेल्ट लगाकर आराम से ध्यान से गाड़ी चलाएं, सेफ रहें और तंदुरुस्त रहें। नेक्स्ट वीडियो तक जय हिंद दोस्तों।